Hello everyone, Target Pharma Exam में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आपको पता है, हम ESIC 2016 में जो फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम हुआ था उसका क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। आज का हमारा वीडियो PART -2 का है। इससे पहले हमने पार्ट 1 में जो, अ, वन टू फोर्टी क्वेश्चंस, अ, आए थे उसको हमने सॉल्व किया है। तो अब PART -2 में हम आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का क्वेश्चन, अ, क्या है। क्वेश्चन नंबर 41, अ, पूछा गया था ESIC, अ, 2016 Pharmacist Exam में। यूजेनॉल कंटेंट इन, यूजेनॉल किस में होता है? क्लो में होता है, है ना। यूजेनॉल की प्रॉपर्टी क्या होती है? ये नेचुरल एनेस्थेटिक प्रॉपर्टी होती है या एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। ओके, हम इसको, अ, रि-, पेन को रिलीफ करने के लिए भी यूज़ करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर, अ, 42 है, ट्यूबरकुलोसिस डायग्नोज्ड बाय। ट्यूबरकुलोसिस को हम किससे डायग्नोज्ड करते हैं? मॉन्टॉक्स टेस्ट से। ओके, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 42। आजकल, अ, न्यू टूल भी यूज हो रही है, उसको हम स्ट्रिंग, अ, टेस्ट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम? स्ट्रिंग टेस्ट। स्ट्रिंग टेस्ट से भी हम ट्यूबरकुलोसिस क्या कर रहे हैं? डायग्नोज कर रहे हैं। ओके, तो आपको ये भी याद रखना होगा। हो सकता है ये आने वाले आपके अपकमिंग जो फार्मासिस्ट एग्जाम है उसमें पूछ ले। क्वेश्चन नंबर 43 है, which one of the following is communicable disease. तो कम्युनिकेबल डिजीज़ क्या होता है? ये एक ऐसा डिजीज़ है that disease spread to one person to another. तो इसका आंसर क्या है? फाइलेरियासिस। फाइलेरियासिस क्या है? कम्युनिकेबल डिजीज़ है। ओके, क्वेश्चन नंबर 44 पूछा गया था, an example of sulphonyl urea. तो सल्फोनाइल यूरिया क्या है आपका एग्जाम्पल इसका? टोलबुटामाइड। ओके, तो सल-, अ, आपका सल्फोनाइड, अ, जो यूरिया है इसका क्या यूज है? इसको हम डायबिटीज़ का टाइप 2 को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं। किसका? सल्फोनाइल यूरिया का। ओके, क्वेश्चन नंबर 45 पूछा गया था, blood plasma and blood serum को हम किससे ड्राइड करते हैं? इस टाइप के प्रिपरेशन को हम किसमें ड्राइड करते हैं? ये एक्चुअली बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स हैं, तो इसको हम फ्रीज ड्रायर से क्या करते हैं? ड्राई करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 46 है, the medicinal agent used for the increase in urine output means, uh, कौन सा ऐसा मेडिसिनल एजेंट है जिसको हम यूरिन के आउटपुट को क्या करते हैं? बढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं। तो क्या है आपको पता है, ये डाययूरेटिक्स ड्रग को हम, अ, यूरिनेशन को इंक्रीज करने के लिए, अ, यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फेनोबार्बिटोन इज़ ए, तो फेनोबार्बिटोन क्या है? एक सेडेटिव ड्रग है, sedative drug. Okay, next, an analgesic containing para aminophenol group. कहने का मतलब ये है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है कौन सा एनाल्जेसिक है जिसमें पैरा अमीनोफिनॉल ग्रुप के कैटेगरी में आता है, तो इसका आंसर है पैरासीटामोल। ओके, तो आपको ये याद रखना होगा। पैरासीटामोल को हम एसिटामिनोफेन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? एसिटामिनोफेन भी कहते हैं, तो आपको ये याद रखना होगा। क्वेश्चन नंबर 49 पूछा गया था, एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड इज, तो एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड का आ, क्या है? ये एस्प्रिन है। तो फ्रेंड्स आपको ये याद रखना होगा, यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है एस्प्रिन से और पैरासीटामोल से। ओके, क्वेश्चन नंबर 50 आप देख रहे हैं, chlorpromazine is a antipsychotic drug, तो ये कौन से कैटेगरी में आता है? Phenothiazine. Okay, question number 51 है, which of the following is a tricyclic anti depressant drug, तो इसका आंसर है एमिट्रिप्टाइलिन। फ्रेंड्स आपको एक चीज़ और बता दूं मैं, ये क्वेश्चंस आपके जो हम अभी सॉल्व कर रहे हैं 2016 है, इससे पहले वाले वीडियो में हमने अ, 2014 का जो फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम देखा था उसमें भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, amitriptyline tricyclic anti depressant. Okay, तो ये क्वेश्चंस क्या है, इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 52 आप देख रहे हैं, सल्बुटामॉल इज, सल्बुटामॉल क्या है? ये क्या है? ब्रोंकोडायलेटर है। तो ब्रोंकोडायलेटर होता क्या है? ये एक्चुअली ये हमारे जो एयरवे है उसको रिलैक्स और ओपन कर देता है। कहाँ? ब्रोंकाई, मतलब लंग में जो ब्रोंकाई और जो एयरवे होता है उसको क्या करता है, ये रिलैक्स कर देता है। मतलब हम इसको अस्थमा के केस में यूज़ करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 53 आप देख रहे हैं, which of the following is a anti dandruff drug, तो इसका आंसर एंटी डेंड्रफ ड्रग का आंसर क्या है? सेलेनियम सल्फाइड। ये क्वेश्चन भी 2014 के uh, आपके ESIC Pharmacist में से रिपीट हुआ है। तो ये आपके दो क्वेश्चंस क्या हैं, रिपीट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर आपके fifty and fifty three। Okay, तो क्वेश्चंस रिपीट भी होते हैं तो आपको इसको आ, सभी को पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर 54 आप देख रहे हैं, the component of tablet machine which control shape and size of tablet. Means जो टेबलेट पंचिंग मशीन है तो उसका कौन सा कंपोनेंट टेबलेट का साइज और शेप को क्या करता है, डिफाइन करता है। तो क्या होगा इसका आंसर, डाइज। तो डाई इसका साइज और शेप को क्या करता है, एडजस्ट करता है टेबलेट का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 है, कैलामाइन इज। तो कैलामाइन क्या है, बेसिकली हम इसको क्या कहते हैं, जिंक ऑक्साइड होता है। किसमें, कैलामाइन में। आप इसका कॉमन आप प्रोडक्ट देखे होंगे प्रिपरेशन कैलामाइन लोशन। तो कैलामाइन लोशन में क्या होता है, जिंक ऑक्साइड होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 56 आप देख रहे हैं, vitamin tablet are generally formulated as. तो विटामिन जो टाइप के जो टेबलेट्स होते हैं वो किस टाइप का टेबलेट बनाते हैं, च्यूएबल टेबलेट बनाते हैं। ओके, तो आपको याद रखना होगा। क्वेश्चन नंबर 57 है, आप देख रहे हैं, सिप्रोफ्लॉक्सासिन इज। तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन क्या है, एक एंटीबायोटिक है और क्विनोलोन ड्रग है। ओके, सिप्रोफ्लॉक्सासिन का हम यूज़ जनरली डिफरेंट टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए हम यूज़ करते हैं, है ना। बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए हम सिप्रोफ्लॉक्सासिन का यूज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 है, crude drug with Latin name of Withania somnifera. तो विदानिया सोमनीफेरा का लैटिन नेम क्या है, अश्वगंधा है। तो आपको ये पता है अश्वगंधा एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट है, है ना। क्वेश्चन नंबर 59 है, which of the following is volatile oil containing drug. तो कौन से ड्रग में वोलाटाइल ऑयल प्रेजेंट रहता है, तो इसका आंसर होगा कार्डामोम। ओके, कार्डामोम में क्या है, वोलाटाइल ऑयल रहता है। Okay, next, a crude drug is cardiotonic. कौन सा जो ड्रग है जो कार्डियोटोनिक इफेक्ट शो करता है, तो इसका आंसर है डिजिटलिस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, belladonna belongs to the family of. Belladonna कौन से फैमिली को बिलोंग करता है, तो सोलेनेसी फैमिली को बिलोंग करता है, है ना। बेलाडोना जनरली हम सेडेटिव, सेडेटिव, हुकिंग कफ वगैरह में यूज़ करते हैं। हे फीवर है, हे फीवर, कोल्ड, इसमें यूज़ करते हैं। ओके, बेलाडोना को।
क्वेश्चन नंबर 62 आप देख रहे हैं, the active ingredient that form a foam when shaken with water, means कौन सा इंग्रेडिएंट है जो वाटर में सेक करने से फोम शो करता है या झाग देता है, तो क्या है वो? सपोनिन है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं, emetin is the main ingredient of. Emetin कौन से, अ, अ, प्लांट पे मेन इंग्रेडिएंट है, तो इसका आंसर है इपिकेक। ओके, तो इपिकेक या इमेटिन को आप देखते हैं हम generally antiemetic agent, as a antiemetic agent use करते हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर, अ, 64, रॉड शेप्ड बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो रॉड शेप में है, रहता है उसको हम क्या बोलते हैं? बैसिलस कहते हैं। Next, Widal test used for diagnosis. Widal test हम किस लिए परफॉर्म करते हैं? टाइफाइड के लिए। ओके, तो ये जितने भी टेस्ट हैं इसको भी आपको पढ़ना है, ये इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the disease cause by Entamoeba histolytica. तो इसका आंसर है आपका क्या है? अमोबियासिस। ओके, तो एंट अमोबा हिस्टोलिका क्या है? एक तरीके का पैरासाइट है, है ना। और ये एमोबियासिस में जनरली आपका डायसेंट्री कॉज करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ईईजी। ईईजी मीन्स होता है आपका इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम। क्या होता है? Electroencephalogram is utilized to diagnose the disease associated with. EEG का हम, अ, यूज़ करते हैं ब्रेन को डायग्नोस करने के लिए, है ना। ईईजी में हमको क्या पता चलता है? इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी, ब्रेन की जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है उसको हम डिटरमाइन करते हैं किससे? ईईजी से। ओके, क्वेश्चन नंबर 67 पूछा गया था, hospital acquired infectious is called. इसको हम एच ए आई भी बोलते हैं। हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्टियस को हम क्या बोलते हैं? नोजोकॉमियल इन्फेक्शन कहते हैं। ओके, पर्टिकुलर कोई एरिया लोकेशन क्या हो जाए, इन्फेक्ट हो जाए हॉस्पिटल का, तो उसको हम क्या बोलते हैं? नोजोकॉमियल इन्फेक्शन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 आप देख रहे हैं, which of the following is antidiuretic hormone. तो एंटीडाययूरेटिक हार्मोन क्या है? वैसोप्रेसिन। क्वेश्चन नंबर ये 69 है।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the, uh, sorry the hormone involve in the secretion and regulation of milk. Means कौन सा हार्मोन मिल्क के सिक्रेशन और रेगुलेशन, अ, मिल्क के सिक्रेशन और, अ, रेगुलेशन करता है, तो कौन सा हार्मोन है ये? प्रोलैक्टिन। ओके फ्रेंड्स, तो हमारे ये PART -2 का वीडियो है, इसमें आप, अ, forty two, sorry, forty one to seventy, अ, क्वेश्चंस, अ, को सॉल्व किए हैं। ओके, आने वाले वीडियो में हम, अ, जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करेंगे। ओके, ओके, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.